Valsan versus state of Kerala, इस मामले में सुप्रीम कोर्ट के सामने एक क्वेश्चन आया कि अगर कोई व्यक्ति जैसे पहले केंद्र सरकार में नौकरी किया है, बाद में वो राज्य सरकार में नौकरी किया है, तो दोनों जो नौकरी है वो पेंशन वाली नौकरियां हैं, तो क्या उन दोनों को मिला करके उसका जो टोटल जो टेन्योर है उसको पेंशनेबल टेन्योर माना जा सकता है क्या? क्या उसको एक ही ब्लॉक के हिसाब से माना जा सकता है, जबकि उसने नौकरी जो है एक केंद्र सरकार के तहत की है और दूसरी राज्य सरकार के तहत की है। तो इस मामले में जो Valsan versus state of Kerala का केस है, इसमें जो व्यक्ति है उसने जैसे उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर के उन्नीस सौ चौरासी तक सेंट्रल गवर्नमेंट में टेलीकॉम डिपार्टमेंट में जो है जॉब की। उसके बाद उसने तीन वर्ष जो है केरला में जो एक पब्लिक सेक्टर यूनिट थी उसमें जॉब की। उसके बाद उसने केरला सरकार में एजुकेशन डिपार्टमेंट में जॉब शुरू की और उन्नीस सौ सतासी से लेकर के 2006 तक उसकी जॉब हुई। 2006 में वो रिटायर हो गया। इसमें जो बीच की जो जॉब थी पब्लिक सेक्टर की केरला स्टेट की, उसमें जो जॉब थी वो पेंशनेबल जॉब नहीं थी, जबकि केंद्र सरकार की जॉब भी पेंशनेबल जॉब थी। और बाद में जो उन्नीस सौ सतासी से 2006 तक उसने जो केरला एजुकेशन डिपार्टमेंट में जॉब की वो भी पेंशनेबल जॉब थी। अब उसके बाद जो है केरला सरकार के द्वारा एक बार 2002 में जो है एक ऑर्डर निकाला गया कि उसमें अगर किसी की ऐसे पेंशनेबल जॉब है दो अलग अलग डिपार्टमेंट में या सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट में, तो उन लोगों की जो जॉब का टेन्योर जो है वो इकट्ठा किया जा सकता है और उसको टोटल जो है पेंशनेबल टेन्योर माना जाएगा। तो इसमें इस व्यक्ति के द्वारा अप्लाई किया गया जो केरला एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल है, और उन्होंने इस बात को माना, लेकिन हाई कोर्ट के द्वारा उस जो केरला एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल का जो ऑर्डर था उसको सेटिस्फाइड कर दिया गया। उसके बाद Valsan जो है सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो टेन्योर है उसमें जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब की है जो पेंशनेबल जॉब है, और उसके बाद जो स्टेट गवर्नमेंट की जॉब है जो पेंशनेबल जॉब है, उसके बीच में एक तरह से सैंडविच्ड पार्ट जो है तीन साल का जो है जो पीएसयू में उसने जॉब की थी जो कि पेंशनेबल टेन्योर नहीं था, उसको साइड में करके उस स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट की जो टोटल उसकी जॉब थी उसको एक पीरियड या एक कंटिन्यूअस टेन्योर माना जा सकता है। तो उस हिसाब से सुप्रीम कोर्ट ने जो हाई कोर्ट के द्वारा जो ऑर्डर दिया गया था उसको सेटिस्फाइड कर दिया और केरला एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल का जो डिसीजन था उसको अपहेल्ड किया है और ये माना है कि ऐसा किया जा सकता है, क्योंकि जो केरला सरकार थी उसका ये कहना था कि उसके रिव्यू उसका जो डिसीजन हो चुका था उसके बाद में 2014 में बाद में केरला सरकार के द्वारा कुछ डिसीजन लिए गए थे इस तरह से। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि क्योंकि तब तक उसका जो रिव्यू का टाइम था वो फाइनल नहीं हुआ था, उससे पहले को केरला सरकार के द्वारा जो है ऐसे सर्विस मामलों में और लोगों को रिलीफ दिया गया, तो इसलिए उसका भी बनता है और उसको केवल और केवल जो उसका पेंशनेबल टाइम है वही इकट्ठा किया गया है। सैंडविच जो बीच में एक तरह से जो उसका जो पीएसयू जॉब का मामला था उस टेन्योर को हटा दिया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि ऐसे मामलों में ऐसा किया जा सकता है, यानी कि एक नौकरी उसने पेंशनेबल जॉब सेंट्रल गवर्नमेंट में की, बाद में स्टेट गवर्नमेंट में की और बीच में उसका कुछ टेन्योर भी था, तो उसको कोर्ट ने इकट्ठा कर दिया है।